नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, मैं हूं जय शुक्ला। पूरे देश सहित Bihar में गुरुवार को दीपावली का त्यौहार धूमधाम से मनाया गया। एक तरफ जहां सभी लोग दीपावली की उमंग में मस्त थे, दीपावली मना रहे थे और खुशी बांट रहे थे, तो वहीं Bihar के दो जिले ऐसे भी हैं जहां पर मातमी चित्कार मचा हुआ था। आज भी हालात लगभग वैसे ही हैं। आपको ये बता दें कि Tejashwi Yadav ने एक बड़ा ट्वीट किया है, एक बड़ा हमला बोला है, लेकिन उससे पहले अगर खबर बात करें खबर की, तो Bihar के बेतिया और गोपालगंज में जहरीली शराब पीने से मौत का मामला थमता नहीं दिख रहा है। बेतिया में जहां आठ लोगों के मर जाने की पुष्टि हुई है, तो वहीं गोपालगंज में अब तक सत्रह लोगों की मौत जहरीली शराब पीने से हो चुकी है। अब Tejashwi Yadav का गुस्सा इसी बात को लेकर फूट पड़ा है। Tejashwi Yadav ने Twitter हैंडल पर एक ट्वीट किया है और ट्वीट के साथ एक वीडियो भी साझा किया है, लेकिन हम आपको सुबह सुबह ही वो वीडियो नहीं दिखाना चाहते क्योंकि वो वीडियो देखने के बाद आप बहुत भावुक हो जाएंगे। Tejashwi Yadav ने ट्वीट करते हुए क्या कहा है वो आप अपनी स्क्रीन पर देखिए। Tejashwi Yadav लिखते हैं कि इन चीजों का गड़बड़ एनडीए वाली सरकार और तीन नंबरिया पार्टी के मुखिया पर कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। जहरीली शराब से Bihar में Diwali के दिन सरकार द्वारा पैंतीस से अधिक लोग मारे गए। हाँ, किसी की सनक से Bihar में कागजों पर शराबबंदी है, अन्यथा खुली छूट है क्योंकि ब्लैक में मौज और लूट है। ये Tejashwi Yadav की दो बातें इसमें निकलकर सामने आती है। पहली बात तो ये कि Tejashwi Yadav ने सवाल उठाया है Bihar में शराबबंदी पर और कहा है कि Bihar में शराबबंदी क्या है। अगर कानून लागू किया गया है तो Bihar में शराबबंदी पूर्ण रूप से होनी चाहिए, ना कि लोगों की जान शराब पीने की वजह से जानी चाहिए। और दूसरी बात Tejashwi Yadav ये इंगित करते हुए कहते हैं कि ऐसी बातों का कोई फर्क नहीं पड़ता। ऐसी बातों का मतलब उन, उनका ये है कि उन्होंने जो वीडियो साझा किया है, एक महिला रो रही है, चीख पुकार मचा हुआ है, अपने परिजनों की मौत की के गम को वो भुला नहीं पा रही है और इसी दर्द में वो चिंघाड़ पार कर रो रही है। अब ऐसे में Tejashwi Yadav ने इसी को इंगित करते हुए ये बात लिखी है और कहा है कि इसका कोई भी फर्क गड़बड़ वाली एनडीए सरकार पर नहीं पड़ने वाला है और इसी के साथ नीतीश कुमार को भी लपेट लिया है। आपको बता दें कि Bihar में बेतिया और गोपालगंज में जहरीली शराब पीने से मौत का मामला थमता नजर नहीं आ रहा है। इससे पहले आपने मुजफ्फरपुर में भी देखा कि दस लोगों की शराब पीने से मौत हो गई। तो सवाल तो उठता है, सवाल उठता है Bihar में शराबबंदी पर, सवाल उठता है Bihar में बनाए गए शराबबंदी को लेकर कानून पर, और यही सवाल Tejashwi Yadav भी उठा रहे हैं, नीतीश कुमार से सवाल पूछ रहे हैं, Bihar में एनडीए की सरकार से सवाल पूछ रहे हैं और कह रहे हैं कि Bihar में ये किस नाम का शराब शराबबंदी है, किस बात की शराबबंदी है, जब सब कुछ ओपनली हो ही रहा है, लोगों की जान जा रही है, तो आखिर उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा। लोग इस तरह से चोरी छिपे तस्करी का शराब पीते हैं या तस्करी भी कभी रुक नहीं रही है Bihar में। ये भी आप जानते हैं कि Bihar में आए दिनों शराब तस्करों की गिरफ्तारी होती है, पुलिस उसका खुलासा भी करती है। सवाल ये उठता है कि आखिर इन तस्करों का मनोबल इतना बढ़ा क्यों है? बार बार गिरफ्तारी के बाद भी, बार बार कार्रवाई किए जाने के बाद भी आखिर इनके भीतर डर क्यों नहीं पैदा होता? क्योंकि ये लोग तुरंत ही छोड़ दिए जाते हैं या फिर कुछ जुर्माना वसूल कर इन्हें शराब जब्त करने के बाद छोड़ दिया जाता है। तो इनका भी लगातार ये सिलसिला चल रहा है और लगातार Bihar में शराब तस्करी और शराब पीने का मामला जो है थमने का नाम नहीं ले रहा है। ये सारी बातें हम अपनी ओर से नहीं कह रहे हैं, बल्कि ये सारी बातें Tejashwi yadav ने कुछ बातें अप्रत्यक्ष रूप से कही हैं तो कुछ बातें प्रत्यक्ष रूप से सरकार को सुना दिया है। आप बने रहें Live Cities के साथ, तमाम खबरें आपको देंगे, लेकिन उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, इसके अलावा Twitter पर जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।